गीत गजल शायरी टोरोंटो दीक मशूर साहितिक संस्थाई जो की हर महीने साहित प्रेमिया ले सुरीली शाम दा आयोजन कर दिये इस समागम विच जिते गीत संगीत अते कविया नाल मैफल जज दिये तो अथे इस साहितिक किताबा वी लोक अरपन कीतिया जान दियाने विदेशा चुवस्या पंजाबी पाईचारा साहित अते सब्या चानू संबालन ले वाक वाक संस्थावा बना के उपराले करदा रेंदा है और जही ही एक संस्थाई गीत गजल शायरी जिस वल्लों हर महीने सुरीली शाम दा आयोजन कीता जान दा है जिते गीत संगीत दे नाल नाल काव महफिल सब दे दिलनू टुम्ब दिन दिये इस वार्दी महफिल विच भी खूब रॉण का लगिया ते समागम दोरान लेखक सपना चामडिया द्वारा लिखिया ते नीतु अरोडा द्वारा पंजाबी विच अनुवाद कीती पुस्तक मैंनू छुट्टी चाही दिये लोग अरपन कीती गई एक किताब औरत दी जिंदगी ते अदारत है पंजाबी विच अनुवाद साड़ी पंजाबी दी परसिद अलोचक और कवित्री नीतु अरोडा ने कीता है ते एदे विच बहुत सड़ी जड़ी औरत दी तरास्दी है विया औरत हून दी जड़ी हूनी है वो दा जिकर किता गया है और बहुत खूर सूर्थी नाड़ ए फिक्शन वी या प्रोज भी या ते शायरी वी या एदे विच्छे बहुत कुशा है जड़ा इस प्रोग्राम दी जड़ी खासियत रही है कि इस विचिक जड़ी किताब या और लीज किती गई जड़ी के एक हिंदी दी किताब सी रोजवाडी औरत अते उस किताब दा पंजबी अनवाद किता गया है समागम दोरान कवियां साहितकारा अते लेक कावलनों आपो आपने विचार वी पेश कीते गए ते जहे उपराल्यानों बेहद खास तस्या गया अपने वल्बली जड़िया सारे थे राइटर्स आके एक दूझे नाड़ सांचे कर दिया थे बहुत चंगा लगदा है नाड़ो नाड़ जड़िया पंजबी मावली दी भी सेवा हो रही है गीत कजल शायरी संस था सच मुझी शलागा योग काम का रही है विरूरत है इस दिनाल नौजवान पीड़ि नू जोड़न दी आज दे कानेडा कनेक्शन देविच फिलहाल लना ही अगले हफ्ते फेर हाजिर हो वांगी कुछ नमिया सरगर्मिया देनाल तत तक ले देव इजाज़त वेग देरो एबी पी सांचा तानवाद